Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel Learning Need. और जैसा कि आपको पता है, शाम की पाँच बजे वाली आपकी क्लास डिसाइडेड है कॉमन सब्जेक्ट्स के लिए, जो कि आपकी SUPERTET, UPTET को डेडिकेटेड है। साथ ही साथ इसमें CTET और MPTET, यानी कि क्योंकि हम कॉमन सब्जेक्ट देख रहे हैं जो इन सभी एग्जाम्स में आना है और जिनका सिलेबस भी इन सभी एग्जाम्स में कॉमन चलता है। ठीक है, पेडागॉजी सेक्शन अभी हम यहाँ पे नहीं देख रहे हैं, लेकिन इसका जो एन सी ई आर टी portion होता है वो हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो यहाँ पे आज स्टार्ट करेंगे आज हम EVS के क्वेश्चन। आज के क्वेश्चन थोड़े से लॉन्ग लॉन्ग हैं, तो थोड़ा सा फोकस्ड होकर पढ़िएगा और कोशिश करिएगा कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर सही हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के बाद अगर पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी प्लीज़ कर दीजिएगा। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने निम्न में से किसे 2011 से 2020 के लिए दशक निर्दिष्ट किया है? प्राकृतिक आपदा दशक, जैव विविधता दशक, जलवायु परिवर्तन दशक या फिर पर्यावरण दशक। तो चलिए देख लेते हैं सही उत्तर क्या होता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है, जैव विविधता दशक यानी कि बायोडाइवर्सिटी डिकेड। और आज का जो हमारा टॉपिक भी है जिससे जिस पे बेस्ड ज़्यादा क्वेश्चंस हमारे रहेंगे वो जैव विविधता ही है। भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया कब? मई 2000 में, दिसंबर 2002 में, जनवरी 2004 में या अक्टूबर 2008 में? चलिए देख लेते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है, दिसंबर सन 2002 में। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण यानी कि एनबीए भारत में कृषि संरक्षण में किस प्रकार सहायक है? तो ये प्रश्न आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि देखिए इतना लंबा प्रश्न है। पहले आपको ये कुछ पॉइंट्स दिए हैं, इन ऑप्शंस को पढ़ लेना है और फिर आपको बताना है कि इनमें से कौन से कथन जो है वो सही हैं। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण भारत में कृषि संरक्षण में किस प्रकार सहायक है, इसको लेकर देखेंगे। एनबीए जैव चोरी को रोकता है तथा देशी और परंपरागत आनुवांशिक संसाधनों का संरक्षण करता है। एनबीए कृषि पादपों के आनुवांशिक संशोधन पर चल रहे वैज्ञानिक अनुसंधान को प्रत्यक्षतः मॉनिटर करता है और इसका निरीक्षण करता है। एनबीए की अनुशंसा के बिना आनुवांशिक जैविक संसाधनों से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार हेतु आवेदन नहीं किया जा सकता है। ये तीन लाइन थी, तीन पॉइंट्स थे, बताना है कौन से सही हैं इनमें से, केवल एक, दो और तीन, एक और तीन या फिर तीनों।
तो सही उत्तर यहाँ पे होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, ये वाला और ये वाला पॉइंट आपका बिल्कुल सही हो जाता है कि एनबीए जैव चोरी को रोकता है, ये वाली बात जो आपकी सही हो जाती है। और इसकी अनुशंसा के बिना अनुवांशिक जैव संसाधनों से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार हेतु आवेदन नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न देख लेते हैं इसी के साथ। सीबकथॉर्न के विश्वव्यापी मार्केट की बड़ी संभावनाएं हैं। इस पेड़ के बारे में विटामिन्स और पोषक तत्व प्रचुर होते हैं। सॉरी, इस पेड़ के बेर में, नॉट बारे में। चंगेज खां ने इसका प्रयोग अपनी सेना की ऊर्जस्विता को उन्नत करने के लिए किया था। रूसी कास्मोनाटों ने इसके तेल को कास्मिक विकिरण से के से बचाव के लिए किया था। ठीक है, भारत में यह पौधा कहाँ पाया जाता है? देखिए प्रश्न सीधे ये भी बोल दिया जा सकता था ना कि ये पौधा भारत में कहाँ पाया जाता है, लेकिन उसकी इतनी हिस्ट्री बताया है ताकि आपका थोड़ा टाइम कंज्यूम हो। और टाइम ही क्यों कंज्यूम होता है इस पौधे के बारे में देखिए आपको कुछ पॉइंट्स भी यहाँ पे चंगेज खां वाला और कास्मोनाटो वाला एक पॉइंट भी मिल जाता है। फटाफट से बताइए, नागालैंड, नागालैंड, लद्दाख, कोडईकनाल या फिर पौंडीचेरी। सीबकथॉर्न। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, लद्दाख में पाया जाता है भारत में ये। निम्नलिखित में से तीन मानकों के आधार पर पश्चिमी घाट श्रीलंका एवं इंडो बर्मा क्षेत्रों को जैव विविधता के प्रखर स्थलों यानी हॉट स्पॉट के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है। तो कौन-कौन सी जगह को प्राप्त हुई है वो आपको बताना है। अब यहाँ पे भी देखिए कोड है, छह स्थानों के नाम लिखे हैं, इनमें से कौन तीन मानक जो है सही है वो आपको बताना है। जाति बहुतायतता, वानस्पतिक घटक, स्थानिकता, मानव जाति वानस्पतिक महत्व, आशंका बोध, वनस्पति एवं प्राणी जाति का उष्ण व आर्द्र परिस्थितियों के प्रति अनुकूलन। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं सही उत्तर जो हो जाता है इस प्रश्न के लिए वो क्या होता है। आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। एक, तीन और पाँच वाला आपका जो है वो, सॉरी छः नहीं पाँच वाला जो है वो आपका इस, ये तीन मानक है जो इस संदर्भ में है, हॉट स्पॉट के रूप में इन्हें मान्यता प्राप्त हुई है। अगला प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता तप्त स्थल है? गंगा के मैदान, सुंदरवन, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट। सिंपल सा प्रश्न, छोटा सा। चलिए देख लेते हैं क्या होता है सही उत्तर इसका। आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पश्चिमी घाट यानी वेस्टर्न घाट। भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा पारिस्थितिक उष्ण स्थल माना जाता है? पश्चिमी हिमालय, पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट या पूर्वी घाट।
और इस प्रश्न के लिए आपका जो सही उत्तर होगा वो होता है ऑप्शन नंबर बी, पूर्वी हिमालय। अगला प्रश्न देखिए, ये प्रश्न भी थोड़ा सा बड़ा सा है, अच्छे से पढ़िएगा। बलुई और लवणीय क्षेत्र एक भारतीय पशु जाति का प्राकृतिक आवास है, यानी कि नेचुरल हैबिटेट है। उस क्षेत्र में उस पशु के कोई परभक्षी नहीं है, किंतु आवास ध्वंस होने के कारण उसका अस्तित्व खतरे में है। अब यह पशु निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? भारतीय वन्य भैंस, भारतीय वन्य गधा, भारतीय वन्य सूकर या फिर भारत गजेल यानी कि कुरंग। तो ये सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, भारतीय वन्य गधा। अगला प्रश्न, विलुप्त होने वाली प्रजातियों की सूचीबद्धता होती है किसमें? रेड स्टॉक बुक में, सॉरी डेड स्टॉक बुक में, रेड डाटा बुक में, लाइव स्टॉक बुक में या फिर इनमें से किसी में नहीं। तो सही उत्तर होता है आपका इस प्रश्न के लिए रेड डाटा बुक में। और रेड डाटा बुक से प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, फिर चाहे वो CTET रहा हो, चाहे वो आपका UPTET रहा हो, रेड डाटा बुक से प्रश्न पूछे गए हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। देखिए ये प्रश्न थोड़ा बड़ा है, बड़ा इन द सेंस की कोड वाला है बस और कुछ नहीं। चार पॉइंट्स दिए हैं, चारों को पढ़ना है। काली गर्दन वाला सारस, चीता, उड़न गिलहरी, हिम तेंदुआ। आपको बताना है इनमें से कौन से भारत में प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं। और इस प्रश्न के लिए जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि काली गर्दन वाला सारस पाया जाता है भारत में, उड़न गिलहरी पाई जाती है और हिम तेंदुआ प्राकृतिक रूप से भारत में पाए जाते हैं। देखिए अगर भौगोलिक दृष्टि से देखा जाए, जियोग्राफिकल व्यू से, तो अफ्रीका और दक्षिण पश्चिम एशिया में चीतों की आबादी रहती है कुछ। उसके अलावा जो है ईरान में लगभग एक छोटी सी आबादी वहाँ पे भी मिल जाती है। पाकिस्तान में भी पिछले कुछ समय में एक चीत, चीता जो है मृत पाया गया था। तो ये माना जाता है कि पाकिस्तान के भी बलूचिस्तान में कुछ चीते अवेलेबल हैं एशियाई मूल के। भारत की अगर बात करते हैं तो कुछ संख्या यहाँ पे हो सकती है, संभव हो है, लेकिन ये प्राकृतिक वास उनका नहीं है, ठीक है। कभी-कभी समाचारों में आने वाली गाडगिल समिति रिपोर्ट और कस्तूरी रंगन समिति रिपोर्ट किससे संबंधित है? सांविधिक सुधारों से, गंगा कार्य योजना से, नदियों को जोड़ने से या पश्चिमी घाटों के संरक्षण से? तो सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी घाटों के संरक्षण से। सो, बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करता है? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, वन संरक्षण अधिनियम 1982, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1996 या फिर पश्चिम बंगाल वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। फटाफट से देख लीजिए।
तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा इसका वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट नहीं है? हिमालय, विंध्यन, उत्तरी पूर्व भारत, पश्चिमी घाट। जो नहीं है वो बताना है। बायोडाइवर्सिटी मतलब वही जैव विविधता होता है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाता है इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, विंध्यन नहीं है। बाकी हिमालय भी है, उत्तरी पूर्वी भारत भी है, पश्चिमी घाट है ही, वो हम लोग अभी ऊपर के कुछ क्वेश्चंस में पढ़ चुके हैं। समुद्री राष्ट्रीय पार्क कहाँ अवस्थित है? कच्छ की खाड़ी में, सुंदरवन में, चिल्का झील में, उपरोक्त में से कोई नहीं। खाड़ी इंग्लिश में बोलते हैं bay, okay, bay of Kutch, ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कच्छ की खाड़ी में। निम्नलिखित में से कहाँ पर एक संरक्षित कच्छ वनस्पति क्षेत्र है? पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, गोवा या चंद्रताल? तो ये जो है वो है गोवा में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होता है इस प्रश्न के लिए आपका उत्तर। अगला प्रश्न, जैव ईंधन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, मतलब कि असत्य है? जैव ईंधन पारिस्थितिकी अनुकूल होता है, जैव ईंधन लागत प्रभावी होता है, जैव ईंधन ऊर्जा संकट के समाधान में योगदान दे सकता है, जैव ईंधन मक्का से भी बनता है। अभी आपको कौन सा बताना है? गलत वाला कथन बताना है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो हो जाता है जैव ईंधन लागत प्रभावी होता है। ये वाला कथन सही नहीं है, बाकी सारे जो कथन है वो सही हो जाते हैं। अगला प्रश्न, काफ़ी लोगों ने मक्का वाला वैसे गेस किया होगा ना। खैर चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन एक यूनेस्को के जैव मंडल नीचे का की सूची में नहीं है? ओके, निकाय होना चाहिए था, ये नीचे लिखा है शायद। फटाफट से देखिए, सुंदरवन, मन्नार की खाड़ी, कच्छ का रण या फिर नीलगिरी। तो यहाँ पे पूछा है जो यूनेस्को के उस लिस्ट में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी से हो जाता है कच्छ का रण। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक जैव उर्वरक का स्रोत है? बीस्ट, क्लोरेला, एजोला या फिर मोल्ड। जो है, ठीक है, चलिए नहीं बनता है तुक्का लगाइए, क्योंकि EVS के क्वेश्चन एक लेवल अप हुए हैं। आप अगर 2019 का जितने भी एग्ज़ाम हुए, चाहे वो CTET हुआ, चाहे UPTET हुआ हो, दो बार CTET, एक बार UPTET हुआ, तो उन सभी के आप EVS के क्वेश्चन देखिएगा तो वो थोड़े से लेवल अप हुए हैं, वो S.St and science के लेवल पर आके रुके हुए हैं, प्राइमरी लेवल के क्वेश्चन, और हाई लेवल की खैर बात फिलहाल छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है एजोला।
कायिक कोशिका न्यूक्लीय अंतरण प्रौद्योगिकी का अनुक्रम क्या है? जैव डिंबनाशी का उत्पादन, जैव निम्नीकरण प्लास्टिक का निर्माण, जंतुओं की जननीय क्लोनिंग, रोगमुक्त जीवों का उत्पादन। और यहाँ पे जो सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, जंतुओं की जननीय क्लोनिंग। ये इसका सही आंसर होगा। बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर जो कि थोड़ा सा बड़ा है और इसके साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन चला जाया करे। बाकी हमारा जो Telegram Channel है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, fb page की भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको जहाँ सुटेबल लगे आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं सारे अपडेट्स के लिए। दो कथन है, इस पर विचार करना है। उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में जीका वायरस रोग उसी मच्छर द्वारा संचरित होता है जिससे डेंगू संचरित होता है। जीका वायरस रोग का लैंगिक संचरण होना संभव है। अब बताइए इनमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही नहीं है। कोड दिए हैं, कोड में से ही आपको पता करना है। तो चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न के लिए जो आपका सही उत्तर होगा वो हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। देखिए दोनों ही कथन जो है वो सही है। जीका वायरस जो होता है वो फैलता है मच्छरों के काटने से और बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि कोई सिम्पटम या कोई लक्षण ही देखने को नहीं मिलते हैं। जीका से क्या हो सकता है, कोई भी इंसान ट्रिगर्ड पैरालाइज हो सकता है, पैरालिसिस हो सकता है, ठीक है। और जो कभी कोई प्रेग्नेंट वुमन है तो उसकी जो है बेबी बर्थ पे डिफेक्ट्स आ सकते हैं, इस तरह की जो प्रॉब्लम्स जो है हो सकती हैं जीका वायरस से। ये मच्छर की उसी प्रजाति से फैलता है जिससे डेंगू फैलता है। और बेसिकली रक्तदान की जैसे इंसानों में खून भी पाया जाता है, मनुष्य के खून में भी पाया जाता है कई बार ये वायरस। और रक्तदान किया यानी कि किसी का खून किसी को चढ़ा दिया गया इस तरह से, तो चौदह दिन के भीतर व्यक्ति अगर जीका वायरस संक्रमण के साथ निदान किया गया है तो रक्तदान नहीं करना चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं है कि अगर आपको जीका वायरस है आपकी बॉडी में और वो सारी चीज़ें हुई, ट्रीटमेंट हुआ है तो आप फोर्टीन डेज़ के अंदर अंदर आपको रक्तदान अपना नहीं करना है, ठीक है, ब्लड नहीं देना है किसी को भी। और इसके जो लक्षण होते हैं डेंगू के ही समान होते हैं, ठीक है। इतना कुछ बता दिया, खैर जितना पर्याप्त था। I just hope you like. If you like, don't forget to like, share and subscribe. So thanks for watching. Keep studying and bye bye.